हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज जो हमारी महिंद्रा Scorpio s11 है उसके ऑटोमेटिक एसी के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा कि इसमें हमें कैसे क्या फीचर्स मिलते हैं और इसमें हमें इसको कैसे कंट्रोल करना है। दोस्तों ये सेम यूनिट हमें जो महिंद्रा की एक्स वी फाइव डबल आती है उसमें सेम यूनिट मिलती है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमें एसी को चालू करने के लिए सबसे पहले इस स्विच को दबाना होगा। दोस्तों जब हमारी कार बंद है तब इसका एसी काम नहीं करेगा, सिर्फ फ़ैन चलेगा। तो इस चीज़ को दबाने के बाद हमारा एसी चालू हो जाएगा। फिर यहाँ जो इसमें बीच में स्क्रीन है वहाँ पे ये टेम्परेचर शो करता है, जो कि हम टेम्परेचर यहाँ से कंट्रोल करेंगे। इसमें लोएस्ट टेम्परेचर है 17.5, फिर ये लो बताने लग जाता है। कई लोग कंफ्यूज रहते हैं कि जैसे हमें कार को ठंडी करनी है तो हमें टेम्परेचर कम करना पड़ेगा, और जैसे हम इसका टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इसका हीटर ऑन हो जाएगा। और दोस्तों इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। जैसे हमने इसका लो पे टेम्परेचर सेट कर दिया, तो जैसे हम ऑटो बटन दबाएंगे तो इसका फ़ैन अपने हिसाब अपने हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा। जैसे आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने ऑटो दबाया, देखिए फ़ैन स्पीड अपने 8 हो चुकी है यहाँ पर भी। तो अभी अभी तो अभी तो वीडियो के लिए बनाने के लिए हम इसको कम कर देते हैं। ये ऑटोमेटिक इसमें फ़ैन अपने एडजस्ट हो जाता है। जैसे हमें फ़ैन इसमें मैनुअली एडजस्ट करना है तो इस नॉब से हम फ़ैन को मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे हमने इसको ऐसे ये अपने फुल हो गया, यहाँ पे स्क्रीन पे ही बताता है ये। दोस्तों 34 डिग्री में मैं आपके लिए एक वीडियो बना रहा हूँ, तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। दोस्तों यहाँ पे एसी का ये बताएगा कि एसी ऑन है या ऑफ है। यहाँ पे गया तो अपने ऑफ हो गया, ये दबाए वापस ऑन हो गया। और दोस्तों बहुत ही शानदार एसी मिलता है हमें स्कॉर्पियो में, मतलब 2-5 मिनट तो कार ऐसी चल हो जाती है खतरनाक तरीके से। और ये ये स्विच हमारे से हमारे सिर्फ मुँह पर हुआ है। मैंने एक ब्रेजा की वीडियो बना रखी है, वो भी आप देखिएगा, उसमें मैंने उसके एसी के बारे में जानकारी दी थी। और इसको बटन दबाते ही हमारे जो पैरों में से हवा आएगी और फेस पर भी आएगी। और इसको दबाने से सिर्फ हमारे पैरों पर हवा आएगी, और इसको दबाने से पैरों पर भी हवा आएगी, मुंह पर भी आएगी। और जो हमारे यहाँ पर डिफॉगर है वो भी ऑन हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पर हमें यहाँ से हम एसी बंद भी कर सकते हैं, सिर्फ फ़ैन फ़ैन चलाना हो तो फ़ैन भी हमें चला सकते हैं। दोस्तों इस स्विच के बारे में लोग बहुत कंफ्यूज रहते हैं। जब मैंने ब्रेजा वाली वीडियो बनाई थी उस पर भी बहुत मेरे कमेंट्स आए थे कि ये स्विच क्यों होता है। दोस्तों ये स्विच होता है जैसे हमें एसी के अंदर की हवा अंदर ही रखनी है उसके लिए, उसके लिए जैसे हमें बाहर की फ्रेश हवा चाहिए तो ये बाहर की इसको बंद कर देंगे तो बाहर की फ्रेश हवा देगा, लेकिन इससे हमारी जो कार का माइलेज है वो डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि ये बाहर की एयर लेगा तो ये मतलब इंजन के ऊपर ज़्यादा लोड पड़ता है। तो दोस्तों जितना हम इसमें टेम्परेचर लो रखेंगे गाड़ी भी इतना ज़्यादा तेल पिएगी, और जितना मतलब जैसे हमने 25 रखेंगे तो कम तेल पिएगी। इसमें हाईएस्ट टेम्परेचर होता है अपने इकतीस तक, अपने इकतीस पॉइंट पाँच तक। फिर इसमें हीटर ऑन हो जाता है, ये एच पर लिखा हुआ जाता है। तो इसको वापस हम ट्वेंटी पर सेट कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मिलता है इसमें हमने हज़ार लैम्प। तो दोस्तों ऐसे कुछ फीचर्स है हमारे Scorpio s11 के एसी के बारे में। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.